गुड इवनिंग सभी को। आज मेरा कोल इंडिया में आज पाँच साल कंप्लीट हो गया, बहुत जल्दी से पाँच साल हो गया। सात पंद्रह का टाइमिंग दिए थे, सात सा, सात बजे का टाइम दे दिए थे ना, इसलिए थोड़ा लेट हो गया। हमको याद आ रहा था कि सवा सात से मेरा क्लास का टाइमिंग है। बस कल से, आज रात से ही नया साल स्टार्ट होने वाला है। नया साल में तुम लोग जो भी सोच, ख्वाहिश है, इच्छा है, सारा पूरा हो जाए तुम लोगों का, है कि नहीं। आज 2022 का आखिरी क्लास है। हाँ, बस 2023 तुम लोग के लिए खुशहाली लेकर आए। सब लोग जगह जगह अपना जिस चीज़ के लिए तैयारी कर रहे हो वो जॉब लग जाए सभी को। सीट भी सफिशिएंट है। हम बता रहे हैं जितना मेहनत हम कर रहे हैं, अगर उतना मेहनत तुम लोग भी कर रहे होगे ना तो जॉब लग जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। एजेंट तो छोटा पोस्ट है जी, हम तो कुछ ऊंचा सोच के रखे हुए। एजेंट तो ऑटोमेटिक बन जाना है। एजेंट मतलब क्या, पीओ, पीओ ई सेवन जाएंगे, पीओ बन जाएंगे। मतलब अभी मान लो नेक्स्ट ईयर प्रमोशन हो जाएगा ई फोर में, ठीक है ना। ई फोर के बाद E five, E six, E seven, मतलब दस साल में एजेंट बन जाएंगे, पीओ बन जाएंगे। सपना है डायरेक्टर तक जाने का, उसके लिए कोल इंडिया बीच में छोड़ देंगे एक बार, कोई दूसरा कंपनी ज्वाइन करेंगे। जीएम तो कोई दिक्कत नहीं है, तुम पीओ तो ई सेवन ही हो गया, जीएम ई एट हो गया, ठीक है ना। जीएम के बाद डायरेक्टर का पोस्ट स्टार्ट होता है। कहीं ना कहीं तुम लोग से मुलाकात तो हो गई, कहीं ना कहीं किसी माइंस में जरूर, है कि नहीं। क्योंकि रहेंगे जब तक कोल इंडिया में रहेंगे तब तक तो।
बस अब नया साल तुम लोग के लिए एकदम जोरदार, क्या बोलो एक तरीके से, जो सोच के चल रहे हो वो पूरा हो जाए सभी का, बस यही हम भी तुम लोग के लिए प्रार्थना करते हैं भगवान से। क्योंकि वैकेंसी कितना है, लगभग 500 के लगभग वैकेंसी है। मान लो लड़का लगभग 220 के लगभग है, 218 या 219 है इस ग्रुप में ज्वाइन किया हुआ, सबका हो जाए सबसे बढ़िया बात वही रहेगी। ठीक है, आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, बाकी कल के लिए बचा के कुछ रखते हैं, कल भी तो कुछ बोलना पड़ेगा, है ना। सबसे मिलेंगे, टेंशन नहीं लो। ये इस मतलब NCL MCL NLC का रिजल्ट आएगा ना, तो जो भी जहाँ रहेगा एक कोशिश करेंगे कॉमन प्लेस पे मिलने की, ठीक है ना। 2023 अपना होगा, बस वैकेंसी आ जाए। वैकेंसी तो आ गया है यार, वैकेंसी अब क्या आ जाए, वैकेंसी आ गया है। और हो सकता है एसईसीएल और क्या बोलते हैं, एसईसीएल हो गया, बीसीसीएल हो गया, ये सब का भी वैकेंसी आ सकता है। तो यही तैयारी काम में आने वाला है, ठीक है। चलो ये मतलब आज मान के चलो कि हम ये कोचिंग अपना 22 जुलाई से स्टार्ट किए थे, ठीक है ना, मतलब फुल तरीके से 22 जुलाई से स्टार्ट किए हुए थे, जिसमें से जो अभिषेक है ईएमटी का मेरा पहला लड़का वही था, और आज मेरे पास 704 लड़के हो गए हैं टोटल। 13 जुलाई मतलब 22 जुलाई से स्टार्ट हुआ था, और आज कितना है, 31 दिसंबर है। और ये दिसंबर मंथ में जब से हम NCL और MCL कोर्स चालू किए हैं तो 217-18 लड़के लगभग उसमें आ गए हैं, और अलग अलग कोर्स मिला जुला के 250 लड़के मतलब सिर्फ दिसंबर मंथ में आए हैं मेरे पास। और सभी लोग, अधिकतर लोग जो भी आ रहे हैं ना, वो कहीं ना कहीं जरूर कोचिंग किए हुए हैं। ऐसा भी है कि अलग अलग जगह एक बार ट्राई कर लिए हैं, उसके बाद मेरे पास आए हुए हैं। तो जिस उम्मीद के साथ मेरे पास आए हुए हैं उसी उम्मीद को बरकरार रखना है। एक टाइम था कि जब मतलब हमको बहुत ही ज़्यादा मेहनत करना पड़ रहा था कि लड़का मेरे पास पढ़ने के लिए आए, और अभी वो सिचुएशन आ गया है कि लड़का डेली फ़ोन करता है कि सर क्लास करना है। सेकंड में प्रभाकर है ना, देखो नॉलेज की बात नहीं है, जैसे हम ये जानते हैं, हम सिर्फ डिफरेंस यही देखते हैं। जैसे मान लो हम भी माइंस में जॉब करते हैं, ठीक है ना, तो क्या है यहाँ पे साथ में OVERMAN भी रहते हैं, MINING SIRDAR भी, मैनेजर भी, ठीक है ना। तो डिफरेंस क्या आता है, देखो इन लोगों के पास वर्किंग एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि हमसे सीनियर सीनियर लोग मान लो OVERMAN पोस्ट पे बीस साल से काम कर रहे हैं, ठीक है ना। मेरे पास मान लो बताएं कि पाँच साल मेरा जस्ट आज ही के दिन एक जनवरी को ज्वाइनिंग था, एक जनवरी दो हज़ार अठारह को, आज इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस हो रहा है, पाँच साल मेरा कंप्लीट हो गया कोल इंडिया में। तो क्या होता है कि उन लोग जैसे मान लो कि सिंपल डिप्लोमा करके आए हुए हैं, डिफरेंस कहाँ आता है वो हम बताना चाह रहे हैं। ये लोग सिंपल डिप्लोमा करके आए हुए हैं, मेरे पास क्या है, बीटेक किए हुए हैं, खाली टाइम मिला तो एमटेक भी कर लिए, क्योंकि जॉब लगा था बीटेक के बाद, लेकिन मन लायक जॉब नहीं था और सपना था कोल इंडिया में आने का, तो इसलिए हमको कभी हम पढ़ना नहीं चाहते थे ना, कभी हम पढ़ाने के लिए कभी, लेकिन एमटेक करने के टाइम में ही सब सारा इंटरेस्ट जागा। नहीं तो हम बीटेक करने के बाद है ना दस हज़ार की नौकरी करने के लिए कहाँ जा रहे थे यार, नॉर्थ ईस्ट में कौन सा था जगह, नॉर्थ ईस्ट में एक कोई स्टोन माइंस था, वहाँ कोई बात किया था तो बोला था कि आपको हम हम मेरा था कि तीस हज़ार रुपये देगा, बोला कि दस हज़ार रुपये देंगे, हम बोला नहीं जाएंगे, क्योंकि आईएसएम में हम स्कॉलरशिप में ही मुझे बारह हज़ार चार सौ रुपये मिल रहा था, तो फिर वहाँ गए ही नहीं। फिर उसके बाद एनटीपीसी जो बड़का काना या बड़का गांव में जो माइंस है एनटीपीसी का, वहाँ पे भी उसमें थीस करके एक आउटसोर्सिंग था, तो उसमें मेरा हुआ, तो वो स्पेलिंग सही लिखे हैं थीस का या कुछ और, Triveni and Triveni and Scenic Earth Limited करके था, ठीक है ना, स्पेलिंग कुछ गलत हो सकता है, थीस था कोई कंपनी। तो मेरा एक्सपेक्टेशन था कि वो पचास हज़ार के लगभग देगा, लेकिन बोलता है कि पच्चीस हज़ार रुपये देंगे, बीस पच्चीस कुछ ऐसा ही बोला था। अब बोला था कि एक एनओसी आप लेके आइए, कि कॉलेज से अपने एचओडी से एक एनओसी लेके आइए कि सेकेंड ईयर में सिर्फ आपका प्रोजेक्ट रहता है, वो प्रोजेक्ट अपने माइंड से कर लेंगे। तो हम जब अपने एमटेक जो एचओडी थे फाल्गुनी सेंसर, जिनका ओपन कास्ट माइनिंग जो भी हम पढ़ाते हैं ना, कुछ कुछ चीज़ उनका नोट्स से रहता है, फाल्गुनी सेंसर। तो वो सर के पास हम गए कि सर ऐसा ऐसा हुआ है, तो यही बोले हमको कि तुम जाओ आईएसएम के मेन गेट पे और वहाँ जो चाय वगैरह बेचता है ना, जो गुपचुप वगैरह, जो चाट वगैरह, जो भी कोई भी दुकान है, तुम उससे पूछो कि मंथली वो कितना कमाता है। अगर वो पच्चीस से कम बोल देगा तो तुम चले जाना, अगर वो पच्चीस से ज़्यादा बोलेगा तुम समझ जाना तुमको फिर क्या करना है। तो हम ना पूछने गए ना हम फिर एमटेक छोड़े, एमटेक को कंटिन्यू रखे।
तो एमटेक करने से ये फ़ायदा हो गया कि एमटेक में हम अपने बैच में टॉपर रह गए हैं तो गोल्ड मेडल मिल गया। जो भी नहीं सोचे थे कि हाँ ऐसा हो सकता है, लेकिन हो गया। तो उसके बाद जो है ना बल्लारपुर, जो बीआईटी बल्लारपुर है, एमटेक में जब कर रहे थे तो एमटेक से मेरा प्लेसमेंट किसमें हुआ, बीआईटी बल्लारपुर, जो बहुत सारा स्टूडेंट अभी वहाँ का पढ़ रहा है मेरे पास। तो वहाँ के रजनीकांत सर लोग इंटरव्यू लेने के लिए आए हुए थे। तो बल्लारपुर में तो प्लेसमेंट हो गया था, ठीक है ना, बीआईटी बल्लारपुर। लेकिन जब कॉलेज को गए देखने के लिए ना, तो वहाँ हमको समझ में नहीं आया। M one, M two, M three, M four, M five ऐसा बिल्डिंग था, डिप्लोमा था, एम बी ए, बहुत सारा चीज़ करवा रहा था उस कॉलेज में। तो गए कॉलेज में, हम बोले कि अच्छा ज्वाइनिंग हम कुछ दिन के बाद करेंगे, आज हम सिर्फ रिपोर्टिंग करने के लिए आए हुए हैं। तो वहाँ पे उस दिन हम वापस उधर से जब लौट रहे थे तो एनआईटी रायपुर में उस टाइम वैकेंसी आया हुआ था प्रोफेसर का, मतलब टेम्पोररी बेसिस पे, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। तो कहें चलो वहाँ पे भी ट्रायल थोड़ा देख ही देते हैं। तो नागपुर में उसमें मेरे जीजा जी हैं कि नागपुर में ही रहते हैं, रेलवे में वहाँ कॉनकोर में थे उस टाइम, अभी एमपी में पोस्टिंग है उनका। तो फिर उधर से लौटते टाइम रायपुर में रुके, रायपुर में चले गए इंटरव्यू देने के लिए। तो उस टाइम रायपुर में एचओडी जो थे, मतलब एनआईटी रायपुर के माइनिंग डिपार्टमेंट के वो थे पंकज देवांगन सर। तो फिर वहाँ पे इंटरव्यू चला, इंटरव्यू चला, फिर हो गया सिलेक्शन वहाँ पे कि वहाँ से घर पहुँचे, तेरह या चौदह तारीख को घर पहुँचे थे हम जुलाई में, 2017 की बात बता रहे हैं। उसके बाद फिर वहाँ से फ़ोन आया कि आपका यहाँ पे हो गया है, आप आके ज्वाइन कर लीजिए। तो कहें चलो चले जाते हैं वहीं पे एनआईटी रायपुर में। और उस टाइम था ही कोल इंडिया वगैरह एग्जाम दिए हुए थे, कुछ रिजल्ट वगैरह रिटर्न का भी नहीं आया था। तो फिर वहीं पढ़ाते पढ़ाते बीच में कोल इंडिया के रिटर्न का रिजल्ट आया, फिर इंटरव्यू के लिए बुलाया गया। फिर जब हो गया तो वहाँ पे फिर हम बीस दिसंबर को रिजाइन दे के कोल मतलब एनआईटी से कोल इंडिया में आ गए। और कोल इंडिया में भी आने से पहले मेरे पास एक और ऑप्शन था कि बीआईटी सिंदरी जहाँ से हम पढ़े हैं वहाँ पे भी मेरा हो गया था असिस्टेंट प्रोफेसर में, जो तीन साल का स्टार्टिंग में कॉन्ट्रैक्ट था, लेकिन जो लोग ज्वाइन किए हैं वो अभी तक कंटिन्यू कर रहे हैं, मतलब हर साल कॉन्ट्रैक्ट बढ़ते जा रहा है उन लोग का। तो क्या था, एक तारीख को ज्वाइनिंग मेरा था कोल इंडिया में और पाँच तारीख को था बीआईटी सिंदरी में। रहता नहीं स्टार्टिंग में कि मेडिकल ये वो बहुत सारा रहता है, टेस्ट वगैरह लग रहा है कहीं अगर थोड़ा सा भी कहीं कुछ हुआ गड़बड़ तो फिर उसमें बी I T Sindri चले जाएंगे। तो फिर देखे नहीं, मेडिकल वगैरह जो भी था सारा चीज़ क्लियर हो गया और एक जनवरी को कोल इंडिया में फिर आके ज्वाइन कर लिए थे। तो ये हम छोटा सा स्टोरी बता दिए अपना। तो इसलिए देखो लाइफ में टफ सिचुएशन आता है कि नौकरी नहीं लगा, लेकिन जो मिलना रहता है वो मिल के ही रहेगा, ठीक है ना। अपने तरफ से मेहनत कभी कम नहीं करना है, अपने तरफ से ईमानदारी से, लेकिन हाँ मेहनत जो भी करना है ईमानदारी से करना है, ये नहीं कि फांकीबाजी कर रहे हैं, वैसा नहीं। तो आज हमको लगता है अच्छे जगह पे हैं और ये अलग। शादी कितने साल में किए हैं हम? शादी 6 दिसंबर 2020 को किए थे, ठीक है। अब आते हैं इधर कि ये जो है ना सब्जेक्ट, ये हम उठाए हुए हैं कहाँ से, ये जो उठाए हुए हैं ये है सर्कुलर का है, ठीक है ना। इसमें देखो सीधा से सीधा टर्म तुम लोग याद रख सकते हो, सीधा इसमें देखो बताना है लंबा चौड़ा, लेकिन हमको सिर्फ सीधा टर्म तुम लोग बताना है कि स्नैप, स्लैप और सूट ये किससे रिलेटेड है, ये ब्लास्टिंग से रिलेटेड है, बस यही वर्ड बताना है। इसके लिए लंबा चौड़ा कहानी बताया हुआ है, ठीक है। तो इसमें क्या था कि secondary blasting, secondary blasting का अलग अलग मेथड है, सभी को पता है। पॉप शूटिंग होता है, प्लास्टर शूटिंग होता है, और एक कभी कभी कोई लड़का लोग ही मैसेज करता है कि सर स्नेक शूटिंग भी होता है, फिर नाम जान लो कि हाँ स्नेक शूटिंग होता है, अभी इसके बारे में हम कुछ नहीं बताएंगे, ठीक है ना। ये तीन तरह का ये सेकेंडरी ब्लास्टिंग का टेक्निक है, ठीक है ना। ये है कि जिसको हम लोग ब्लास्टिंग करके एक्चुअल में ब्लास्टिंग करते हैं, और साथ में बहुत सारा सेकेंडरी ब्लास्टिंग का टेक्निक है। बोल्डर ब्रेकर आता है, मतलब मैकेनिकल डिवाइस हो गया, ये सब क्या हो गया, मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट हो गया। बोल्डर ब्रेकर वगैरह क्या करता है, लगातार बोल्डर में मारते जाएगा, उसके कारण क्या होता है, बोल्डर ब्रेक कर जाता है, ठीक है ना। तो ये सेकेंडरी ब्लास्टिंग का ये हो गया, ब्लास्टिंग के थ्रू करते हैं ये सब सारा चीज।
और ये जो कर रहे हैं ये मैकेनिकल हो गया, ठीक है ना, जिसमें बोल्डर ब्रेकर आ गया और साथ में इसमें और कुछ कुछ चीज़ है, कुछ केमिकल वगैरह आ गया, कुछ केमिकल्स भी होता है कि वो केमिकल क्या करो कि होल ड्रिल करके या क्रैक वगैरह जो रहता है ना, क्रैक में उस केमिकल को डाल दो, तो धीरे धीरे क्या होता है, केमिकल है ना फैलना चाहता है, जिसके कारण क्या होता है ये वापस से जो क्रैक वगैरह जो पतला क्रैक रहता है वो फैल जाता है, बड़ा हो जाता है, ठीक है ना। इसके थ्रू भी जो रॉक होता है वो दो टुकड़ा में बट जाता है। ये बोल्डर ब्रेकर हो गया जिसको इम्पैक्ट हैमर भी बोलते हैं, ठीक है ना। बोल्डर ब्रेकर सभी लोग देखे ही होंगे हमको लग रहा है। मतलब बोल्डर ब्रेकर क्या होता है, जिस तरीके से अपना मान लो जो सॉवेल वगैरह दिखाए थे ना, हाइड्रोलिक सॉवेल, तो उसमें क्या बकेट के जगह पे है ना कि इस तरीके से हैमर टाइप से रहता है बोल्डर ब्रेकर। ये मान लो बोल्डर है, तो इसी में क्या करता है, इसी में बार बार एक ही जगह पे, एक ही जगह पे हिट करता है बार बार, ठीक है ना। तो वही होता है बोल्डर ब्रेकर। या होता है breaking by drop ball. Breaking by drop ball मतलब क्या, एक बड़ा सा लोहा का ये बॉल रहेगा, मजबूत रहेगा, और इसको एक ही जगह ये जो बोल्डर है ना इसी को ऊपर बार बार ऊपर से ड्रॉप करेंगे, मतलब बंधा हुआ रहेगा ये, और बार बार एक जगह पे इसे हिट करेंगे बोल्डर पर, इससे भी क्या होगा, बोल्डर टूटेगा। या हाई प्रेशर वाटर, बस सोच लो हाई प्रेशर वाटर मतलब वाटर का प्रेशर इतना हाई रहेगा कि उसके थ्रू भी जो प्लेन ऑफ वीकनेस रहेगा, जहाँ पे हल्का फुल्का क्रैक वगैरह रहेगा बोल्डर, मान लो ये पोर्शन पे क्रैक रहा, तो उसी जगह पे हम लोग हाई प्रेशर वाटर एकदम नोजल से स्प्रे करेंगे। प्रेशर का बारे में नहीं बता सकते हैं क्या यूनिट रहेगा, मतलब कितना प्रेशर रहेगा, बहुत हाई प्रेशर। इसके कारण भी क्या होगा, बोल्डर दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। तो ये सारा डिफरेंट सेकेंडरी ब्लास्टिंग का टेक्निक है। जो एग्जाम में आता है क्वेश्चन, वो आता है कि, कि पॉप शूटिंग क्या है या प्लास्टर शूटिंग क्या है, तो वो क्या है, वो सेकेंडरी ब्लास्टिंग करने का टेक्निक है, ठीक है ना, सेकेंडरी ब्लास्टिंग करने का टेक्निक है। इंक कलर ग्रीन। तो पॉप शूटिंग में क्या करते हैं हम लोग, ये जो पॉप शूटिंग होता है ना, एक हम स्लाइड खोल लेते हैं उसके बाद बताते हैं।
जैसे ये मान लो लंबा चौड़ा बोल्डर रहा, ठीक है ना, ये बोल्डर है, तो पॉप शूटिंग में देखो लंबा साइड वाला हम लोग लॉन्गर साइड सिलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। एक्चुअल में हम लोग ये करना चाहिए लेकिन नहीं करते हैं, क्योंकि बोल्डर ब्लास्टिंग में फ्लायर को खोने का चांस बहुत ही ज़्यादा होता है। तो जो सबसे लॉन्गर साइज है, लॉन्गर साइज लेंथ है जिधर, इधर क्या है, सबसे लंबा लेंथ इधर है, ये लेंथ देखो या ये लेंथ, यही दो तीन लेंथ देख सकते हैं। तो सबसे लॉन्गर लेंथ कौन हुआ, ये वाला हुआ। तो हम लोग क्या करेंगे, जो भी मान लो इसका लेंथ अगर मान लो पाँच मीटर है बोल्डर का, ये बोल्डर का इस तरीके से लेंथ पाँच मीटर आ रहा है, तो हम लोग टू बाय थ्री एल तक, टू बाय थ्री एल मतलब पाँच मीटर, इतना लेंथ का इसमें होल ड्रिल करेंगे, ठीक है ना। होल ये नहीं कि पूरा आर पार, कुछ तो पार्टिंग छोड़ना होगा ना, क्योंकि एक्सप्लोसिव से ब्लास्ट करना है, अगर पार्टिंग नहीं छोड़ेंगे पता चला कि ब्लोन थ्रू शॉट हो गया है, कि ब्लास्टर बोल्डर को तोड़ा नहीं है, क्या हुआ है, इधर से पार्टिंग कम रहने के कारण इधर निकल जाएगा। तो टू बाय थ्री, इसको पाँच का जगह छः कर देते हैं, ठीक है, कैलकुलेशन में ईजी रहेगा। मतलब ये छः हो गया, मतलब चार मीटर डेप्थ का इसमें होल करेंगे। ये मान लो चार मीटर यहाँ तक आ रहा है, ये चार मीटर होल डेप्थ का होल ड्रिल कर लिए, और उसके बाद इसमें हम लोग एक्सप्लोसिव से फिल कर देंगे। मान लो वही डी टी एच बूस्टर जो लगाएंगे, प्राइमर वगैरह, इसमें जो भरना है S M E, S M S, cartridge जैसा भरना है उसके थ्रू भर के इसको हम लोग ब्लास्टिंग कर देंगे। तो ये जो ब्लास्टिंग टेक्निक है ये कहलाता है पॉप शूटिंग। और प्लास्टर शूटिंग में क्या करते हैं, प्लास्टर शूटिंग में क्या करते हैं कि ये बोल्डर रहा ना, ये बोल्डर में हम लोग जो एक्सप्लोसिव रहता है ना उसको एकदम ऊपर से एक लेयर ऐसा करके बिछा देते हैं, ठीक है ना, जैसे मिट्टी का लेप लगा देना वैसा ही एक्सप्लोसिव से पूरा इस तरीके से ऊपर से लेयर लगा लेते हैं। और उसके बाद इस लेयर को क्या करते हैं, ऊपर से मड से हम लोग कवर कर देते हैं, मिट्टी से ऊपर से इसको कवर कर देते हैं। क्योंकि मान लो स्टेमिंग करना होता है, स्टेमिंग नहीं कर रहे हैं तो स्टेमिंग के बदले क्या कर रहे हैं हम लोग, ऊपर से मड का एक लेयर जो है, मड के लेयर से ऊपर से कवर कर दिया है, एक्सप्लोसिव ऐसा कर लगा दिए, ठीक है ना। अब जब इसको ब्लास्टिंग करते हैं तो इसको क्या कहते हैं, प्लास्टर शूटिंग करते हैं। तो ये दोनों चीज को तुम लोग ध्यान रखना, ठीक है ना, कि पॉप शूटिंग क्या होता है, प्लास्टर शूटिंग क्या होता है, और एक और टेक्निक जो स्नेक शूटिंग है, जिसके बारे में अभी ध्यान नहीं आ रहा है कि स्नेक शूटिंग क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा था कि यही सेकेंडरी ब्लास्टिंग हो रहा था, ठीक है ना। यहाँ पे क्या हो रहा था, ये जो यहाँ पे पॉप में कुछ भी जिलेटिन मतलब जो भी हम लोग कार्ट्रिज और एक्सप्लोसिव एस जो मन करे हम लोग यूज कर ले, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मतलब जिस तरीके से हम लोग बेंच का ब्लास्टिंग कैसे करते हैं उसी तरीके से इसका ब्लास्टिंग करना है। इसमें क्या है कि साइज जो होल का रहेगा डायमीटर वो कम रहेगा। प्लास्टर शूटिंग अंडरग्राउंड वगैरह में नहीं, सेकेंडरी ब्लास्टिंग का टेक्निक है। हम लोग अंडरग्राउंड में सेकेंडरी ब्लास्टिंग करते हैं क्या? सेकेंडरी ब्लास्टिंग तो ओपन कास्ट में सिर्फ करते हैं ना। सेकेंडरी ब्लास्टिंग क्या पर्पस है? देखो मान लो ब्लास्टिंग क्या इतना बड़ा बोल्डर आ गया है, तो ये बोल्डर कैसे हम लोग लोड करेंगे अपना सॉवेल से? लोड नहीं होगा, उसके बकेट से ओवर साइज का है, ठीक है ना। तो उस केस में क्या करते हैं हम लोग, इसमें देखो होल किया हुआ है ना, ये होल ड्रिल करके हम लोग इसको ब्लास्ट करेंगे। तो ऐसा जो ब्लास्टिंग कहलाता है वो पॉप, मतलब पॉप शूटिंग कहलाता है। हाँ हाँ, मड क्ले यही सब वर्ड दिया हुआ है, ठीक है ना। स्नेक शूटिंग टू बोल्डर के नीचे एक्सप्लोसिव से ब्लास्ट कर देते हैं। स्नेक शूटिंग बोल्डर के नीचे हो सकता है, हमको लग रहा है ये होना चाहिए कि जैसे ये बोल्डर है ना, इसके नीचे गड्ढा कर दो, ठीक है ना, यहाँ पे गड्ढा कर दो, एक्सप्लोसिव भर के ब्लास्ट कर दो, तो ये स्नेक शूटिंग हो सकता है। लेकिन स्नेक शूटिंग के बारे में हम नेक्स्ट क्लास में बताएंगे। तो इसमें क्या हुआ था कि सेकेंडरी ब्लास्टिंग ही हो रहा था, ठीक है ना। स्नेक शूटिंग में क्या हो रहा, मतलब स्नेक नहीं, यहाँ पे जो कर रहा था यही होता है, ठीक। ये सेकेंडरी ब्लास्टिंग कर रहा था, ठीक है ना। ये एक माइंस का मैं सेकेंडरी ब्लास्टिंग कर रहा था, जिसमें देखो, ठीक है ना, इसमें लार्ज डाया होल था। वैसे बोला जाता है कि हम लोग सेकेंडरी ब्लास्टिंग के लिए होल का डाया कम होना चाहिए, तीस बत्तीस पचास एम वगैरह होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या है कि जितना बड़ा हम लोग होल बेंच ब्लास्टिंग के लिए करते हैं ना, एक्चुअल में जो प्रोडक्शन ब्लास्टिंग करते हैं, उतना बड़ा ही साइज का होल हम लोग मतलब इसमें कर दिए थे बोल्डर में। और उसका डेप्थ कितना था होल का, 0.7 से 1 मीटर डेप्थ था। और वो बोल्डर का साइज कितना था, 1 पॉइंट मतलब डेढ़ इंटू टू इंटू टू, मतलब लंबाई चौड़ाई ऊंचाई इतना से इतना दिया हुआ है कि वेरी करा था। ये डाटा कुछ नहीं रटना है, ठीक है ना। और जो होल का एंगल था वो 40 से 45 डिग्री का था, ठीक है। मतलब यही मान लो होल यही है, यही बोल्डर का साइज के बारे में बता रहा है, हम एग्जाम्पल के तौर पे लिए हुए हैं इसको। अब क्या किया था इसमें कि जो कास्ट बूस्टर, जो बूस्टर होता है 100 ग्राम जिसका वेट था, तो ये बूस्टर हो गया। देखो इस पिक्चर में था ना बूस्टर कहीं, ये बूस्टर हो गया, ठीक है ना, ये कास्ट बूस्टर हो गया। और इसमें क्या किए हैं, ये डीटीएच डाल के, ये डीटीएच डाल के कास्ट बूस्टर में होल में डाले, ठीक है ना। ये बोल्डर है, बोल्डर में ये होल किया गया है, इसी में हम लोग क्या किए हैं, ये डीटीएच है और ये बूस्टर इसमें डाला गया था। तो क्या हुआ कि ये बोल्डर में है ना, नहीं नहीं, ये डाटा इंपॉर्टेंट नहीं है, हम इसके पीछे थोड़ा जो थोड़ा इंपॉर्टेंट चीज आएगा वो हम आगे बता देंगे। अब क्या हुआ इसमें कि एक्सप्लोसिव जैसे मान लो जो हम लोग बेंच में जब डालते हैं, जो बेंच ब्लास्टिंग करते हैं ओपन कास्ट वाले में, तो इसमें क्या होता है कि एक्सप्लोसिव अपना मतलब जो नॉनेल डालते हैं, डीटीएच जो रहता है, जो काट बूस्टर रहता है, वो वेट के कारण नीचे आ जाता है, वर्टिकल होल रहता है। यहाँ पे क्या था, इंक्लाइन होल है, 45 डिग्री एंगल पे किया हुआ है, तो ये एक्सप्लोसिव जो था ना, ये बूस्टर प्राइमर जो भी बोलो, ये यहीं पे आके लटक गया था। ये क्या हुआ, यहीं पे आके लटक गया मुंह के पास ही। अब क्या हुआ, जब इसमें साइट मिक्स्ड इमल्सन स्लरी जो भी बोलो, उससे चार्ज कर रहा था होल को, मतलब क्या है, होज पाइप है, ये पत्थर है, आदमी लोग क्या किया है, ये मान लो आदमी है जो चार्जिंग कर रहा है, ये अपना कंधे पर रख के होज पाइप को थोड़ा हाइट से यहाँ डालना पड़ रहा था, क्योंकि वहां तक पहुंच नहीं पा रहा था, तो होज पाइप को इस तरीके से कंधे से क्रॉस करके ऐसे करके यहाँ पे, ठीक है ना, इसमें डाल रहा था। अब क्या हुआ कि ये तो जो बूस्टर था, जो प्राइम बूस्टर था एक तरीके से नॉनल जिसमें था लगा, वो क्या हुआ था, यहीं पे लटक गया था। अब ये जब एक्सप्लोसिव डाला ना इसके ऊपर, तो क्या हुआ, ये जाके फुल स्पीड से ये जाके टकराया बॉटम ऑफ होल से, यहाँ टकराया, और टकराने के बाद इतना ज्यादा वहां पे इम्पैक्ट फ्रिक्शन डेवलप हुआ कि ये ब्लास्ट कर गया। और ये जो ब्लास्ट किया था, ये जो 6-7 आदमी जो यहाँ पे प्रेजेंट था, उसको इंजरी हुआ था, चोट लगा था, शायद कुछ का फेटल भी हो गया था। तो फिर जब सर्वे किया, मतलब जब इसका इन्वेस्टिगेशन किया गया, तो पाया गया कि क्या-क्या कमी था उसमें, कि प्रीमेच्योर इनिशिएशन कैसे हो गया। जब मान लो हम लोग अभी होल को चार्ज कर रहे हैं, तो उसमें होल चार्जिंग करने के टाइम में तो पूरा एक्सप्लोसिव कैरियर रहता है वहां पे प्रेजेंट एक्सप्लोसिव गैंग का, जो एक्सप्लोसिव व्हीकल, जो बीएमडी व्हीकल आता है उसका सुपरवाइजर इंजीनियर रहता है, खुद वहां पे जो ब्लास्टिंग ऑफिसर होता है, OVERMAN होता है, वो सारा लोग प्रेजेंट रहता है ब्लास्टिंग साइट पे जब होल का चार्जिंग वगैरह होता है। और उस टाइम अगर इनिशिएशन हो जाए, प्रीमेच्योर इनिशिएशन, मतलब जब हम लोग इनिशिएशन नहीं होना चाहिए था और उस टाइम किसी कारण इनिशिएशन हो जाएगा, तो क्या होगा, सब आदमी को वहां पे नुकसान पहुंच जाएगा। तो वही क्या हो गया यहाँ पे, प्रीमेच्योर इनिशिएशन हो गया। देखो कोई बोल्डर, बोल्डर हुआ होगा, फिर क्या है देखो, the mouth collar of the hole in boulder being charged with SME explosive Was situated at height of 1.5 to 1.7 metre above the ground level. मतलब जो बोल्डर था जहां पे चार्ज करना था वो जमीन से 1.5 टू 1.7 मीटर के हाइट पे था जो होल किया गया था। तो इसके लिए क्या किया था, सेवन वर्कर पर्सन जो चार्ज कर रहा था होल को, वो होज पाइप को पकड़ के रखा था अपना शोल्डर के ऊपर के लेवल से, ठीक है ना, क्योंकि हैवी वेट होता है तो उसको ऊपर उठा के ऐसे हाथ से पकड़ के रखा हुआ था, तब जाके होल में वो जाके एक्सप्लोसिव पाइप से गिर रहा था, ठीक है ना। तो क्या हुआ, और उस टाइम माइंस में जो भी था ना कि साइड मिक्स्ड इमल्सन से क्या क्या हजार्ड हो सकता है उसको हैंडलिंग के टाइम में, उसका कुछ भी आइडेंटिफिकेशन नहीं किया गया था कि हैंडलिंग ऑफ एक्सप्लोसिव में क्या हजार्ड्स हो सकता है। ना ही ये खतरा कहीं सेफ्टी मैनेजमेंट प्लान में भी इशू था, जो एस एम पी वगैरह होता है ना, वहां पे भी कहीं मेंशन नहीं किया हुआ था कि हो सकता है कि secondary blasting के लिए जब हम लोग होल में एक्सप्लोसिव डालें तो ब्लास्ट कर जाए, प्रीमेच्योर इनिशिएशन हो जाए, ये कहीं खतरा कहीं कुछ मेंशन नहीं किया हुआ था, ना ही कोई एसओपी इसके लिए फ्रेम किया गया था। और साथ में कि हैंडलिंग और एक्सप्लोसिव का यूज कैसे करना है एसएमई का, वो भी वर्कर लोग को प्रॉपरली उसका ट्रेनिंग नहीं दिया गया था। और क्या हुआ कि premature detonation of SME explosive column, जो कि नॉन कैप सेंसिटिव था, बूस्टर से इनिशिएट होता है, इसके लिए क्या होता, बूस्टर को पहले फटना चाहिए था, डिटोनेटर ब्लास्ट होता, पहले ये डिटोनेटर ब्लास्ट होता तो ये बूस्टर ब्लास्ट होता, तो फिर ये जो एसएमई डाले थे ये ब्लास्ट होना चाहिए था। लेकिन क्या हुआ, डालते डालते हम लोग बिना एक्सप्लोडर यूज किए हुए ब्लास्ट कर गया। तो वही बोल रहा है कि premature detonation of SME explosive column was not possible without initiation of the detonator of the nonel, जो कि कास्ट बूस्टर में इनिशिएट था, जिसको ऑल टुगेदर हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमर बोलते हैं। तो मतलब क्या हुआ वहां पे कि सफिशियंट सोक तो मिल गया वहां पे, कि प्राइमर जो था उसको सफिशियंट सोक मिला तभी तो वो एक्सप्लोड हुआ। तो इसका जब स, मतलब एक्सीडेंट का एनालिसिस किया तो बहुत सारा वहां पे उसको खामी नजर आया। देखो इसी तरीके से होल रहता है, ठीक है ना। ये हो गया डीटीएच, ये बूस्टर जो कैप सेंसिटिव हुआ, साथ में एक दो बूस्टर और डाल दिया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पे ये नॉन कैप सेंसिटिव एक्सप्लोसिव जो एस एम एस था, और यहाँ पे यह स्टेमिंग वाला पोर्शन है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा कि जब S M S explosive hole में डाल रहा था ना, तो वो जो स्पीड रहता है, मतलब एक सेकेंड में 2.5 केजी इस रेट से जा रहा था। मतलब एसएमई मान लो होल से निकल रहा है तो एक सेकेंड में कितना निकल रहा था, 2.5 केजी।
जिसके कारण क्या हुआ कि जो होल में पहले ही माउथ के पास ही जो लटका हुआ था प्राइमर, मतलब बूस्टर प्लस नॉन एल जो डीटीएच जो लटका हुआ था, वो क्या हुआ हाई स्पीड के साथ, हाई स्पीड से जाके ये जो बैक ऑफ द होल है यहाँ पे जाके टकराया। और जैसे टकराया, जो हाई इंपैक्ट के कारण क्या हुआ कि सफिशिएंट वहाँ पे शॉक मिल गया और डेटोनेटर ब्लास्ट हो गया। डेटोनेटर जैसे ब्लास्ट हुआ तो कास्ट बूस्टर ब्लास्ट हो गया, और कास्ट बूस्टर जैसे ब्लास्ट हुआ तो पूरा एक्सप्लोसिव जो कॉलम था वो ब्लास्ट कर गया। तो ये बोलता है कि during the process of manufacturing of non electric detonator, तो ऐसा हुआ है कि सेवरल इंसिडेंट हमारे भी कंट्री में हुआ है और विदेश में भी हुआ है। क्या हुआ है कि जब शॉक ट्यूब को अगर बहुत, मान लो शॉक ट्यूब है, नॉन एल है, डेटोनेटर लगा हुआ है, जब इसको जाम है कहीं खींच रहा है ना, तो खींचने के कारण क्या होता है, प्रीमेच्योर इनिशिएशन, जिसको एक तरीके से स्नैप, स्लैप और सूट बोलते हैं। प्रीमेच्योर इनिशिएशन अगर हो जाता है तो उसको ट्यूब का, शॉक ट्यूब का, तो इसको स्नैप, स्लैप, सूट बोलते हैं, ठीक है। ये तीन वर्ड हमेशा ध्यान रखना है कि ये सेकेंडरी ब्लास्टिंग जब होता है, जब प्रीमेच्योर इनिशिएशन होता है, तो उस केस में ये टर्मिनोलॉजी का यूज किया जाता है। ये टर्मिनोलॉजी इंपॉर्टेंट है। और साथ में एग्जाम्पल क्या दिया, एक और एग्जाम्पल दिया है कि एक इंसिडेंट में क्या हुआ कि एक वर्क पर्सन क्या किया, मान लो कि पहले ट्यूब को होल में डाल दिया, शॉक ट्यूब को बूस्टर के साथ होल में डाल दिया, फिर पूरा ये जो ऊपर वाला एक्सप्लोसिव था इसको खाली कर लिया, होल से निकाल लिया, उसके बाद ये खींचने की कोशिश कर रहा था, तो फिर भी मान लो ये अंदर दबा हुआ था, खींचने की कोशिश किया तो क्या हुआ, इनिशिएट हो गया, लेकिन क्या था कि होल से सारा एक्सप्लोसिव निकाल लिया गया था, इसलिए वो मरा नहीं, मतलब उसको वहाँ पे स्पार्क नजर आया। तो स्पार्क जब नजर आया तो हो सकता था कि स्पार्क से डेटोनेटर ब्लास्ट करता, डेटोनेटर तो ब्लास्ट कर ही गया, लेकिन था कि कॉलम चार्ज कुछ नहीं था, सारा खाली कर लिया तो होल से पहले ही निकाल लिया था, जिसके कारण वो आदमी बच गया। और इस सेकेंड रीजन ये भी निकाला, क्या बताया पहला कि स्नैप, स्लैप और सूट हो सकता है, जब प्रीमेच्योर इनिशिएशन होता है तो ये वर्ड आता है, ठीक है ना। और क्या बोलता है कि जो एएसए कंपोजिशन होता है ना डेटोनेटर में, जिसमें एक एएसए क्या होता है, एक एएसए क्या होता है, लेड एजाइड होता है। लेड एजाइड लेस सेंसिटिव होता है, ठीक है ना। लेड एजाइड क्या होता है, लेस सेंसिटिव होता है। और एक आता है मरकरी फल्मिनेट, मरकरी फलमिनेट, ये बहुत ही ज़्यादा हाईली सेंसिटिव है। तो हो सकता है कि नॉनेल में अब मरकरी फलमिनेट क्या मिलता है, सस्ता मिलता है, और लेड एजाइड जो है महंगा मिलता है। तो ये हो सकता है कि वो जो कंपनी वाला जो था, जो नॉनेल बना के दिया था, जो डीटीएच दिया हुआ था, वो क्या किया होगा कि लेड एजाइड के बदले वो सस्ता के चक्कर में वो मरकरी फलमिनेट मिला दिया। अब वो हाईली सेंसिटिव था कि हल्का सा भी उसको इम्पैक्ट फ्रिक्शन मिला, वो ब्लास्ट हो गया। तो फिर लास्ट में इन लोग फाइंडिंग ये बताया कि जब भी आपको सेकेंडरी ब्लास्टिंग करना है ना, तो उस केस में जो होल का डाया होना चाहिए बत्तीस एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब बत्तीस एम एम डाया का होल ड्रिल करना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, कि सेकेंडरी ब्लास्टिंग के लिए जो रिकमेंडेशन आया वो क्या आया कि जो होल का डाया होना चाहिए वो बत्तीस एम एम होना चाहिए। कहीं भी simultaneously blasting of charged hole in bench that in boulder shall not be done. मतलब ऐसा होता है कि मान लो ये बेंच का ब्लास्टिंग करना है, ये बेंच हो गया और एक दो इधर से बोल्डर है, तो इसके साथ में बोल्डर को भी कनेक्शन कर दिए, ठीक है ना, और साथ में उड़ा दिए दोनों को। तो ये बोलता है कि साइमल्टेनियसली बोल्डर ब्लास्टिंग और ये जो बेंच ब्लास्टिंग ये नहीं करना चाहिए। एसओपी का फ्रेम करना चाहिए, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर की हैंडलिंग कैसे करना है, एक्सप्लोसिव का यूज कैसे करना है, ये सारा उसका रिकमेंडेशन आया। साथ में बोला कि वर्कर लोग जो है वहाँ पे जो एक्सप्लोसिव में गैंग में है कि कंडक्टिव शूज और नायलॉन सॉक वगैरह नहीं पहनेगा, क्योंकि उसके अंदर स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी जमा हो जाएगा और हो सकता है कि उसके कारण भी इनिशिएट हो जाए। अगर सफिशिएंट अमाउंट ऑफ, मान लो बहुत आदमी लोग, बीस पच्चीस आदमी लोग वहाँ पे काम कर रहा है बेंच में, मतलब होल चार्जिंग वगैरह में लगा हुआ है, और अगर सभी के पास इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज स्टोर हो गया है और सब एक साथ कहीं से रिलीज हो गया तो क्या होगा, प्रीमेच्योर इनिशिएशन हो सकता है। तो वैसा रोकने के लिए क्या बोला है कि हमेशा ये चीज़ अवॉइड करना है, वर्कर लोग कंडक्टिव शूज, क्लोथिंग, सॉक्स वगैरह पहन के नहीं जाएगा, मतलब नायलॉन वाला, ठीक है ना, ऊनी वाला पहन के नहीं जाना है। और जहां भी इंक्लाइन होल ड्रिल किया गया है कि जिसमें है कि एक्सप्लोसिव मतलब खुद से नहीं जा रहा है वेट के कारण, तो वहां है कि पहले बूस्टर को अंदर तक होल में पहले सटा दो, पहले बूस्टर को होल में अंदर तक सटा दो, उसके बाद इसको चार्ज करो, ठीक है ना। तो ये सारा चीज उसका रिकमेंडेशन था। फिर बोला है क्या कि किसी भी केस में हाईली सेंसिटिव एक्सप्लोसिव जो मरकरी फलमिनेट है उसको मतलब डिटोनेटर में उसको यूज ही नहीं करना है।
और एक्सप्लोसिव का या डिटोनेटर जो भी है, शॉक ट्यूब डिटोनेटर्स वगैरह, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, मतलब जो पहले मैगजीन में आया हुआ है, जो पुराना पड़ा हुआ है, पहले उसको इशू करना है ब्लास्टिंग के लिए, ठीक है ना। क्योंकि टाइम के साथ क्या होता है, उसका क्वालिटी खराब हो जाता है और बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाता है वो, उस केस में यूज करना है, इसलिए बोला जाता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है ना। जो पहले आया है स्टॉक में पहले उसको बाहर निकालिए। और बाकी ये है कि no heavy earth moving machinery blast मतलब डिप्लॉय करना है ब्लास्टिंग वाले एरिया में, जब तक कि वो पूरा सिक्योरली पूरा सेफ ना हो जाए, ठीक है ना। तो ये चीज़ दिया हुआ था, तो इसमें क्या था, सिर्फ यही ध्यान रखना कि premature initiation से रिलेटेड टर्म है स्नैप स्लैप सूप, कहीं फुल फॉर्म वगैरह कुछ नहीं दिया हुआ है। और जो secondary blasting के लिए होल यूज करते हैं वो बत्तीस एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इतना डाया का ही होल मारना चाहिए। यहाँ क्या किया था, ये एक सौ पचास एम एम का होल मार दिया था। और कोशिश करना चाहिए कि जो प्राइमर बूस्टर को होल में डाल रहे हैं वो ग्रेविटी के द्वारा एकदम नीचे होल के बॉटम में सट जाए, ठीक है ना, ग्रेविटी के द्वारा होल के बॉटम में चला जाए, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट था इंपॉर्टेंट इसका। बस कहानी इसलिए बताना पड़ेगा कि स्नैप स्लैप सूट बता के निकल जाते हैं ना, फिर तुम लोग समझ में नहीं आता क्या है, इसलिए हमको थोड़ा सा उसका जो क्या हुआ था एक्सीडेंट उसके बारे में थोड़ा बताना पड़ गया, ठीक है। तो ये तीन चीज़ सिर्फ नोट करके रखना, बाकी कोई चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ का नहीं है। एक नया चीज़ आया हुआ है।